नमस्कार दोस्तों, मैं जिस सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस video mein ham aapko batane wale hain कि मुख्यमंत्री Vivah sahayta yojna का आवेदन करने के बाद उस आवेदन का स्टेटस कैसे ट्रैक करें कि आपको जो इक्यावन हज़ार की जो सहायता राशि है वो कब तक मिलेगा और मिलेगा तो कब मिलेगा और आपके बैंक अकाउंट में कब भेजा जाएगा, तो उन सभी की डिटेल्स आप कैसे ट्रैक करें, कैसे चेक करें, तो इस video mein ham उसी की जानकारी देने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको दोस्तों M P E district dot G O V dot in की जो official website है उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। अब आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है दोस्तों। अब आपको यहाँ पे दिखाई देगा आवेदन की स्थिति जाने का, तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस होगा। पंजीयन क्रमांक, मोबाइल नंबर और डिजिटल हस्तांतरित यानी जो डिजिटल साइनेड सर्टिफिकेट है उसके द्वारा तो आपको पंजीयन क्रमांक का ऑप्शन मिलेगा। पंजीयन क्रमांक दोस्तों जब आप आवेदन करेंगे तो उस समय आपको एक ऑप्शन में जो आपका आवेदन क्रमांक होता है वह मिलता है। अगर आपके पास पंजीयन क्रमांक नहीं है तो मोबाइल नंबर वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट करके मोबाइल नंबर फिलअप करके आप एक ओटीपी प्राप्त करके आप अपने आवेदन की स्थिति की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो पंजीयन क्रमांक है तो पंजीयन क्रमांक वाले ऑप्शन पे क्लिक करके पंजीयन नंबर आपको फिलअप करके कैप्चा कोड को फिलअप करके खोजे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन नंबर फिलअप करना है, कैप्चा कोड को फिलअप करके खोजे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप खोजे वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस सबसे पहले ओपन होगा। विभाग का नाम मिलेगा जिसमें श्रम विभाग मिलेगा, सेवा का नाम जो कि विवाह सहायता योजना का लाभ प्रदान करने का एक ऑप्शन मिलेगा। अब आपके सामने आवेदक का नाम, किस गांव का रजिस्ट्रेशन नंबर है, किस डेट को आपने आवेदन किया था, आवेदन की जो लास्ट डेट है जब तक आपको इस योजना का लाभ प्रदान कर दिया जाएगा, यानी किस दिन में आपको इस योजना का लाभ मिलेगा उसकी डिटेल्स मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों कब इस आवेदन पे लास्ट कार्रवाई की गई उसकी डेट मिल जाएगी। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा निराकरण की स्थिति में अगर डिस्पोज लिखा हुआ है दोस्तों तो आपके आवेदन का जो निराकरण है यानी आपको इस योजना का लाभ दिया जाएगा। अगर आपको यहाँ पे रिजेक्ट लिखा हुआ मिलता है तो रिजेक्ट का मतलब आपको इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। अब आपको दोस्तों दस्तावेज स्लैश प्रमाण पत्र विवरण, यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, अभी स्वीकृत और संलग्न जो आपने आवेदन इस फॉर्म के साथ फिलअप करके अटैच किया होगा उसकी डिटेल्स मिल जाएगा। अब आपको दोस्तों एक ऑप्शन मिलेगा प्रमाण पत्र स्लैश आदेश का। उसके बाद जस्ट नीचे में आप देख सकते हैं नोट शीट एक मिल जाएगा, उसमें आपको देख सकते हैं किस ऑफिस के अंतर्गत यह जो प्रकरण था आपका दर्ज था, किस ऑफिस में गया था, वहाँ का सबसे पहले नाम मिलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे मिल जाएगा कि आपको इस योजना का लाभ दे दिया गया है। अगर नगर निगम का जो आपका नगर निगम के अंतर्गत आपका घर आता है तो आपको नगर निगम के अधिकारियों के सिग्नेचर यहाँ पे मिल जाएंगे और अगर ग्राम पंचायत के अंतर्गत आता है तो ग्राम पंचायत के अधिकारी के सिग्नेचर मिल जाएगा। उसके बाद आपको ऊपर में स्क्रॉल करके जाना है और प्रमाण पत्र स्लैश आदेश वाले ऑप्शन पे क्लिक करें और आप देख सकते हैं दोस्तों ये आपका पूरी डिटेल्स यहाँ पे मिल जाएगा कि आपको आपके किस बैंक अकाउंट में कितनी राशि जो दे दी गई है, जो आपने आवेदन के साथ फिलअप किया होगा उस बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर दिया गया है। तो दोस्तों आवेदन कैसे करना है उसके लिए वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप वहां से जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं।